आप जो टेटू पहनते हो वो कभी मीटता क्यों नहीं है और बिस्किट में ये छेट क्यों होते हैं और भी इस तरह के इंट्रेस्टिंग फैक्ट जानागा वीडियो के एंड में यह इमेज जो आप देख रहे हो यह कोई गाउं या शहर नहीं बलकि दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान है जहां पच्चास लाग से अधिक मुर्दे दफन है और यह जगा इराक में इस्तित है जिसे पीस ओफ वैलिक के नाम से जाना जाता है जब चारली चेपलीन को ओसकर अबाउट दिया गया था तो लोगों ने 12 मिनट तक खड़े होकर तालिया बजाई थी जो इतिहास का अब तक का सबसे बड़ा स्टेंडिंग ओप्शन है दोस्तो आपने भी बहुत सारे बिस्किट में यह छोटे छोटे छेट तो देखे ही होंगे कई लोगों को तो यह केवल डिजाइन ही लगता है लेकिन इसके पीछे भी एक उद्देश से होता है दरसल बिस्किट में यह छेट जान बूझ कर किये जाते हैं ताकि बिस्किट को जब पकाया जाए तो वह अंदर और बाहर दूनों तरब से पके और करंची बन सके इसलिए बिस्किट में यह छेट किये जाते हैं दोस्तो आजकल टेटू एक ट्रेंड बन गया है कोई अपने मा के लिए तो कोई अपने प्यार के लिए और कोई अपने शोक के लिए टेटू बनवा रहे हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखी टेटू कभी क्यों नहीं मीटता है तो चलिए जानते हैं दरसल दोस्तों टेटू को बनाने में स्याही से भड़ी बहुत ही छोटी-छोटी सुईयों का उप्योग किया जाता है। यह सुई हमारे तोचा के सबसे उपनी परत एपिडर्मिस को भेद कर उसके नीचे मोजूद डर्मिस तक पहुँच जाती है। जिससे हमारे तोचा को काफी नुकसान पहुँचता है और हमारे शरीर में जहां भी नुकसान होता है वहाँ स्रेत रूधिर कनिका पहुँच जाती है। और यह दोनों सेल्स हाइब्रोब्लास्ट और मैक्रोफेज दोनों ही डर्मिस में रह जाते हैं लेकिन उसके उपनी परत एपिडर्मिस द्वारा सोखी हुई स्याही मिट जाती हैं क्योंकि एपिडर्मिस के सेल्स नियमित रूप से बदलती रहती है लेकिन डर्मिस के तो बिटी को लाइक जरूर करना